मैंने कहीं सुना था, जितना हक हमारा इस दुनिया पे है उतना ही हक दूसरे जानवरों का इस दुनिया पर है।
जितनी इंसानों को इस दुनिया की ज़रूरत है उतनी ही दूसरे जानवरों को इस दुनिया की ज़रूरत है। नेचर के बैलेंस के लिए इंसान और जानवरों का दोनों का बहुत बड़ा महत्व है और दोनों का बहुत बड़ा योगदान है। पर इंसान ये भूल चुका है कि उसका जन्म 84 लाख योनियों के बाद हुआ है। इसका मतलब यह है कि मुझे नहीं पता कि मैं अगले जन्म में क्या बनूंगा, कौन सा प्राणी बनूंगा, कौन, वो मेरे इस जन्म के कर्म पे डिपेंड है। पर ये चीज़ इंसान भूल चुका है और वह क्या कर रहा है आज, वह अपने मनोरंजन के लिए दूसरे जानवरों को पिंजरे में डाल रहा है। अपना घर बनाने के लिए वह दूसरे जानवरों का घर जला रहा है। अपनी भूख शांत करने के लिए वह दूसरे जानवरों को बेच रहा है, उनके बॉडी पार्ट्स को बेच रहा है और उन्हें खा रहा है। बट वह यह बात भूल रहा है कि अगले जन्म में वो भी एक दूसरे प्राणी का रूप लेगा, उसके भी बॉडी पार्ट्स को बेचा जाएगा। जो कर्म हम इस जन्म में करेंगे अगले जन्म में उसी का हमें परिणाम मिलेगा। आज से कुछ समय पहले मैंने एक न्यूज़ पढ़ी, उसमें क्या था कि लोग bats यानी चमगादड़ों को मार रहे हैं और मारने का रीज़न क्या है कि लोगों को लगता है कि उनकी वजह से coronavirus लोगों में फैल रहा है। पर मैं ये बता दूँ ये पूरा सच नहीं है। हाँ, मैं मानता हूँ कि जो SARS-CoV-19 है वायरस वो bats में पाया जाता है। SARS-CoV-19 का सिमिलर वायरस पाया जाता है bats में। बहुत से साइंटिस्टों का ये कहना है कि ये वायरस डायरेक्ट bats से इंसानों में नहीं आया, पहले वो bats में तो था, उसके थ्रू के ऐसे जानवर में गया जो विलुप्त हो रहे हैं, जिन्हें बहुत से लोग उन्हें काट रहे हैं, उनको बेच रहे हैं, यानी वाइल्ड लाइफ ट्रेडिंग कर रहे हैं उनकी। ऐसे जानवरों में वो वायरस गया, फिर उन जानवरों को जब लोगों ने खाया या काटा, उनको वाइल्ड लाइफ ट्रेडिंग की गई, उसके थ्रू हमारे इंसानों में वो आया और जिसकी वजह से coronavirus फैला। अब किसी जानवर ने यह आके इंसानों से तो नहीं कहा कि मुझे आप खा लो, आपको इमेज में भी देखकर समझ में आ गया होगा। जब मैं या आप बाहर घूमने जाते होगे तो कई बार आपने देखा होगा कि लोग स्ट्रीट पे जो डॉग्स हैं उनसे लात मारते हैं, चलती हुई गाड़ी से उन्हें लात मारते हैं, उन्हें परेशान करते हैं। और जब डॉग्स जो उनके पीछे पड़ते हैं तो कई बार एक्सीडेंट होते हैं और एक्सीडेंट के कारण कई बार इंसान को इंजरीज होती है और कई बार इन एनिमल्स की भी डेथ हो जाती है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ऐसी चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए, हमें उन स्ट्रीट डॉग्स को परेशान नहीं करना चाहिए। कई बार हम फुल स्पीड में गाड़ी चलाते हैं ऑन the road, तो कई बार एक्सीडेंट में बहुत से जानवर मर जाते हैं। इस इमेज में देखकर आपको पता चल रहा होगा कि कितने परसेंट जानवर मरते हैं ऑन रोड बाय एक्सीडेंट। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि गलती से भी कई बार जानवर आपकी गाड़ी के नीचे आ जाते हैं, पर एक बार गलती हो तो मान लो कई लोग तो कई बार ऐसी गलतियाँ कर देते हैं। उनका कारण क्या होता है, वो हाई स्पीड में गाड़ी चलाते हैं। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमें गाड़ी कम स्पीड में चलाए जिससे हम भी सेफ रहें, जो रोड पे जो स्ट्रीट डॉग्स है या कोई animal है वो भी सेफ रहें।
मकर संक्रांति के त्यौहार के दिन बहुत से birds इंजर्ड हो जाते हैं, उनमें से कुछ birds तो मर भी जाते हैं। इसका कारण क्या होता है, जो हम पतंग उड़ाते हैं, जो उसकी मांझे या डोर होती है जिससे हम पतंग उड़ाते हैं, वो बहुत ऐसे होते हैं कि जिससे birds इंजर्ड हो जाते हैं और कई तो मर भी जाते हैं। हाँ, मैं आपको ये नहीं बोला कि आप त्यौहार मन नहीं मनाओ, त्यौहार होते ही मनाने के लिए मांझे या डोर लो जो सही हो, जिनसे आपको भी ज़्यादा इंजर्ड ना हो और birds को भी इंजरी ना हो। तो ऐसे मांझे ऐसे डोर का यूज़ करो। अभी हाल फिलहाल में मैंने एक न्यूज़ सुनी, केरल में एक गर्भवती हथनी खाने की तलाश में एक गांव में जाती है और उसे ये लगता है कि मेरी इस अवस्था को देख के उसे खाना मिल जाएगा, पर लोगों ने क्या किया, उस हथनी को अनारस में बहुत से फटाके डालकर उसको खिला दिया। वो फटाके उसके मुंह में फट गए और उसके मुंह और पेट में जलन होने लगी। उस जलन के कारण वो 3 दिन तक उस गांव में भूखी भूखी प्यासी डोलती रही कि उसे खाना मिल जाए, पर वो खाना भी नहीं खा पा रही थी उस कारण, क्योंकि वो बहुत जल रहा था उसके मुंह और पेट में। इस कंडीशन में हाथी अपना आपा खो के उस विलेज को तहस महस कर सकती थी, पर उस हाथी ने एकदम शांत रही और 3 दिन के बाद वो एक नदी में गई। जब ठंडे पानी उसके शरीर में जाएगा तो वो घाव मिट जाएंगे, पर वो घाव और भी बढ़ गए, जिस कारण उस हथनी की वहीं पे मौत हो गई। आगे जो फॉरेस्ट अधिकारी थे उस प्रेग्नेंट हथनी को बाहर निकाला, उसका अंतिम संस्कार किया और आसपास के जितने भी हाथी थे, कितने भी जानवर थे, वो उनकी आंखों में आंसू था और उस हथनी के पेट में जो बच्चा था वो भी मर गया। तो हम क्या कर सकते हैं, हम अब वापस तो नहीं ला सकते उस हथनी को, बस उनसे माफ़ी मांग सकते हैं कि आगे से हम ये चीज़ें नहीं करेंगे। I request don't kill animals. Video बनाने का मोटो सिर्फ ये था कि कई बार जाने अनजाने में, हमसे जाने में रोड पे एक्सीडेंट हो जाता है animal के साथ और कई animal मर भी जाते हैं, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था डॉग्स का। और तो हमें एटलीस्ट गिल्टी तो फील होना चाहिए, हमें गिल्टी फील होना चाहिए कि हमने किसी animal को किल किया है गलती से, एटलीस्ट हमें वो फील गिल्ट होना चाहिए। इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया था।
इस वीडियो को लाइक करें ना करें, कमेंट करो ना करो, बस एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, हर इंसान तक पहुँचाना इस वीडियो को, बस मेरी यही रिक्वेस्ट है। Thank you.